हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। आज का हमारा topic है Rajasthan की हस्तकलाएं, जो कि Rpsc 2nd grade gk का एक topic है Rajasthan K udyog में। तो आज हम Rajasthan की हस्तकलाएं पढ़ेंगे, जिसमें पहली आती है उस्ता कला, जिसे हम मुनवत्ती कला भी कहते हैं। उस्ता कला का एक अन्य नाम है मुनवत्ती कला। और ये उस्ता कला जो है ये मूलतः लाहौर की है और इसका क्षेत्र कहाँ पर है? बीकानेर। बीकानेर में ये प्रचलित है उस्ता कला। और बीकानेर में उस्ता कला लाने का श्रेय किसे जाता है? यहाँ के राजा अनूप सिंह को बीकानेर में उस्ता कला लाने का श्रेय जाता है। उस्ता कला क्या होती है? ऊंट की खाल पर कलात्मक चित्रकारी उस्ता कला कहलाती है। ऊंट की खाल पर कलात्मक चित्रकारी जो की जाती है वो उस्ता कला कहलाती है। और इसके कलाकार क्या कहलाते हैं? उस्ता कला के उस्ताद कहलाते हैं। अब उस्ता कला के प्रमुख कलाकार का नाम याद रखना आप, हिसामुद्दीन उस्ता। नाम नहीं आएगा लास्ट में उस्ता। उस्ता कला के प्रमुख कलाकार है हिसामुद्दीन उस्ता। और कैमल हाइड ट्रेनिंग सेंटर कहां पर स्थित है? बीकानेर में। कैमल हाइड ट्रेनिंग सेंटर स्थित है बीकानेर में। फिर आती है दूसरी कला मथेरण कला। एक होती है मलमल मथानिया, वो जोधपुर की है, जबकि ये है मथेरण कला, ये भी बीकानेर में प्रचलित है। मथेरण कला क्या होती है? धार्मिक स्थानों पर देवी देवताओं का चित्रण मथेरण कला कहलाता है। धार्मिक स्थानों पर देवी देवताओं का चित्रण मथेरण कला कहलाता है। जबकि मथानिया मलमल कहाँ की प्रसिद्ध है? जोधपुर। नाम दोनों सेम में कंफ्यूजन मत होना, मथेरण बीकानेर, मथानिया जोधपुर। फिर आती है तीसरी कला थेवा कला। थेवा कला का क्षेत्र कहाँ पर है? प्रतापगढ़ में। और ये थेवा कला क्या होती है? हरे कांच पर सोने का सूक्ष्म चित्रांकन थेवा कला कहलाती है। हरे कांच पर सोने का सूक्ष्म चित्रांकन थेवा कला कहलाती है। थेवा कला के लिए प्रतापगढ़ का राज सोनी परिवार प्रसिद्ध है। कौन सा परिवार है प्रतापगढ़ का? राज सोनी परिवार प्रसिद्ध है थेवा कला के लिए। और इस थेवा कला की जो जानकारी है वो सिर्फ पुरुषों को ही होती है, महिलाओं को नहीं होती इस थेवा कला की जानकारी। और इस थेवा कला का उल्लेख जो है वो एनसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटेनिका में भी किया गया है। एनसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटेनिका में भी इस थेवा कला का उल्लेख है। फिर आती है मीनाकारी। मीनाकारी का भी एग्जाम में क्वेश्चन आया था, अभी हाल ही में हुई है जुलाई महीने में। मीनाकारी का प्रमुख कलाकार कौन है? कुदरत सिंह। मीनाकारी के प्रमुख कलाकार हैं कुदरत सिंह। ये क्वेश्चन आया था, मीनाकारी के प्रमुख कलाकार कौन है? कुदरत सिंह। मीनाकारी क्या होती है? स्वर्ण आभूषणों पर रंगों की जड़ाई मीनाकारी कहलाती है। और इसका क्षेत्र कहाँ है? जयपुर। और ये मीनाकारी जो है ये मूलतः पर्शिया ईरान की है। मीनाकारी मूलतः कहाँ की है? पर्शिया ईरान की है। और Rajasthan में मीनाकारी को लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? मानसिंह प्रथम को Rajasthan में मीनाकारी लाने का श्रेय दिया जाता है। और इस मीनाकारी के प्रमुख कलाकार कौन है? कुदरत सिंह। मीनाकारी के प्रमुख कलाकार हैं कुदरत सिंह। मीनाकारी के प्रकार कौन कौन से हैं? सफेद चलवा, तैयारी, लाल जमीन और बूंदी तिल्ला। ये है मीनाकारी के प्रकार, सफेद चलवा, लाल जमीन, तैयारी और बूंदी तिल्ला।
फिर आती है मुरादाबादी कला। मुरादाबादी कला में क्या होता है? पीतल के बर्तनों पर कलात्मक नक्काशी की जाती है मुरादाबादी कला में। पीतल के बर्तनों पर कलात्मक नक्काशी किस पर की जाती है? मुरादाबादी कला में की जाती है। और ये कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर। फिर आती है कोप्तगिरी। धातु निर्मित वस्तुएं या फौलाद निर्मित वस्तुएं जिन पर सोने के पतले तारों की जड़ाई की जाती है, वो कोप्तगिरी का कार्य कहलाता है। धातु निर्मित वस्तुएं जिन पर सोने के पतले तारों की जड़ाई की जाती है, वो कोप्तगिरी कहलाती हैं। और ये कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। फिर आते हैं बेवाण या मिनी वुडेचर टेम्पल। बेवाण का एक अन्य नाम है मिनी वुडएचर टेम्पल और इसे देव विमान भी कहा जाता है। बेवाण राम रेवाड़ी पर निकालते हैं, आपको पता होगा। इनको उपनाम क्या है? देव विमान भी कहते हैं। ये लकड़ी का एक छोटा मंदिर होता है और जल झूलने एकादशी जब आती है उस पर बेवाण निकलते हैं। जल झूलने एकादशी पर बेवाण निकाले जाते हैं। और ये बेवाण कहाँ के प्रसिद्ध हैं? बस्सी चित्तौड़ के। क्षेत्र कहाँ पर है इसका? बस्सी चित्तौड़। बस्सी चित्तौड़ में बेवाण बनाए जाते हैं। और बेवाण के प्रमुख कलाकार कौन है? ये कलाकार आप याद रखिएगा, पहले उसका पूछा था, मीनाकारी के प्रमुख कलाकार कुदरत सिंह। और बेवाण के प्रमुख कलाकार हैं प्रभात जी सुतार। बेवाण के प्रमुख कलाकार हैं प्रभात जी सुतार। और उपनाम है इसका देव विमान। और लकड़ी का एक छोटा मंदिर होता है ये। और ये कहाँ पर बनते हैं? बस्सी चित्तौड़ में। फिर आती है कांवड़। कावड़ क्या होती है? विभिन्न कपाटों में खुलने वाली मंदिरनुमा कलाकृति को कावड़ कहा जाता है। विभिन्न कपाट में खुलने वाली मंदिरनुमा जो कलाकृति होती है वो कावड़ कहलाती है। और इस कावड़ का जो रंग है वो लाल होता है। और कावड़ के अंत में किसके दर्शन होते हैं? भगवान श्री राम और सीता जी के दर्शन होते हैं कावड़ के अंत में। कावड़ किसके द्वारा बनाई जाती है? बस्सी चित्तौड़ में खेरादी ज्योति लोगों के द्वारा कावड़ का निर्माण किया जाता है बस्सी चित्तौड़ में। और कावड़ को क्या कहते हैं? चलता फिरता देवघर भी कहते हैं। याद रखना, देव विमान तो नाम है बेवाण या मिनी वुडेचर टेम्पल का, और चलता फिरता देवघर कहलाता है कावड़। चलता फिरता देवघर तो है कावड़ और देव विमान कहा जाता है बेवाण को। फिर आती है टेराकोटा कला। बिना सांचे का प्रयोग किए गए मिट्टी की मूर्तियां और खिलौने बनाना, जिसमें सांचे का प्रयोग नहीं करके मिट्टी की मूर्तियां और खिलौने बनाए जाते हैं, वो कला क्या कहलाती है? टेराकोटा कला कहलाती है। और इसका क्षेत्र कौन सा है? मोलेला गांव नाथ द्वारा राजसमंद में टेराकोटा कला का क्षेत्र है। और इस टेराकोटा कला के प्रमुख कलाकार कौन है? मोहनलाल कुमार हैं, जिन्हें कि पद्मश्री से सम्मानित भी किया गया है। टेराकोटा कला के प्रमुख कलाकार मोहनलाल कुमार। फिर आता है टेराकोटा कला को कौन सा चिन्ह प्राप्त है? तो टेराकोटा कला जो है ये भौगोलिक चिन्हीकरण रखती है, इसे भौगोलिक चिन्हीकरण भी प्राप्त है टेराकोटा कला को। अब इसके प्रकार आते हैं। पहली आती है कागजी टेराकोटा, जो कि अलवर की है। कागजी टेराकोटा में क्या होता है? पतले बर्तनों का निर्माण किया जाता है कागजी टेराकोटा के अंतर्गत, ये अलवर की आती है। फिर आती है सुनहरी टेराकोटा।
कागजी टेराकोटा तो अलवर की है, सुनहरी टेराकोटा कहाँ की है? बीकानेर की। इसमें बर्तनों पर सुनहरे रंगों से चित्रकारी की जाती है सुनहरी टेराकोटा में। तो कागजी टेराकोटा हो गई अलवर की, जिसमें पतले बर्तनों का निर्माण, और सुनहरी टेराकोटा हो गई बीकानेर की, जिसमें सुनहरे रंगों से बर्तनों पर चित्रकारी की जाती है। फिर आती है फड़कला। कपड़े या कैनवास पर देवताओं की जीवनी का चित्रण क्या कहलाता है? फड़कला कहलाती है। कपड़े या कैनवास पर देवताओं की जो जीवनी का चित्रण किया जाता है वो फड़कला कहलाती है। और इस फड़कला के जो प्रवर्तक हैं वो पंचाजी जोशी हैं, पुर भीलवाड़ा, ये पुर नामक स्थान है भीलवाड़ा में, वहां के फड़कला के ये प्रवर्तक है पंचाजी जोशी, पुर भीलवाड़ा के रहने वाले हैं। प्रारंभिक कलाकार जो थे फड़कला के वो कौन थे? टेक जी, धूल जी और बख्तावर जी। ये प्रारंभिक कलाकार थे फड़कला के टेक जी, धूल जी और बख्तावर जी। और प्रमुख कलाकार कौन है फड़कला के? श्रीलाल जोशी और परिवार, जो कि शाहपुरा भीलवाड़ा का है। और क्षेत्र या प्रमुख केंद्र भी इसका शाहपुरा भीलवाड़ा है फड़कला का। और फड़कला के जो कलाकार होते हैं वो चितेरे कहलाते हैं। फड़कला के कलाकार चितेरे कहलाते हैं। और महिला चितेरी कौन है? प्रथम महिला चितेरी पार्वती जोशी, जो कि श्रीलाल जोशी की पत्नी है। महिला चितेरी प्रथम पार्वती जोशी। और इस फड़ का भी प्रमुख रंग कैसा होता है? लाल होता है। अब आता है फड़ को ठंडी करने का अर्थ क्या है। फड़ जब फट जाती है या जीर्ण शीर्ण हो जाती है तो उस फड़ को पुष्कर झील में प्रवाहित किया जाता है। इसे कहते हैं फड़ को ठंडी करना। फड़ के फटने या जीर्ण शीर्ण होने पर फड़ को पुष्कर झील में प्रवाहित करना फड़ को ठंडी करना कहलाता है। अब आती है प्रमुख फड़े कौन कौन सी हैं। सबसे पहले आती है देवनारायण जी की फड़, जिसका वाचन गुर्जर जाति के भोपे द्वारा किया जाता है। देवनारायण जी की फड़ जो है वो सर्वाधिक प्राचीन है और सर्वाधिक चित्र भी देवनारायण जी की फड़ में है और सर्वाधिक लंबी है क्योंकि इसमें सर्वाधिक चित्र हैं। याद रखिएगा, सर्वाधिक प्राचीन फड़ भी देवनारायण जी की फड़, सर्वाधिक चित्र वाली फड़ भी देवनारायण जी की फड़, सर्वाधिक लंबी वाली फड़ भी देवनारायण जी की फड़ क्योंकि इसमें सर्वाधिक चित्र हैं। और उन्नीस सौ बानवे में देवनारायण जी की फड़ पर डाक टिकट जारी किया गया, इसलिए डाक टिकट के रूप में सबसे छोटी फड़ कौन सी है? देवनारायण जी की फड़। और देवनारायण जी की फड़ के वाचन के समय कौन सा वाद्य यंत्र बताया जा, बजाया जाता है? जंतरवाद बजाया जाता है। ये अपने लोक देवताओं में पहले पढ़ लिया है। फिर आती है दूसरी फड़, पाबूजी की फड़, जिसका वाचन नायक या रेबारी जाति के भोपों द्वारा किया जाता है। और पाबूजी की फड़ वाचन के समय कौन सा वाद्य बजाया जाता है? रावण हत्ता। रावण हत्ता वाद्य यंत्र बजाया जाता है पाबूजी की फड़ वाचन के समय, जबकि पाबूजी के पवाड़े गाते हैं तो माठवाद के साथ गाते हैं। आप याद रखिएगा, पाबूजी की फड़ का वाचन रावण हत्ता वाद्य के साथ किया जाता है, जबकि पाबूजी के पवाड़े माठवाद के साथ गाए जाते हैं। और पाबूजी की फड़ जो है वो सर्वाधिक लोकप्रिय फड़ है। दो क्वेश्चन बनते हैं, कौन सी फड़ सर्वाधिक लोकप्रिय है? पाबूजी की फड़। और कौन सी फड़ सर्वाधिक प्राचीन है? देवनारायण जी की फड़। फिर आती है रामदेव जी की फड़, इसका वाचन कामड़ जाति द्वारा किया जाता है और वाद्य यंत्र कौन सा होता है? रावण हत्ता। रामदेव जी के फड़ वाचन के समय वाद्य यंत्र बजाया जाता है रावण हत्ता, और पाबूजी की फड़ वाचन के समय भी रावण हत्ता वाद्य यंत्र बजाया जाता है। फिर आती है रामदला कृष्ण दला की फड़, इस फड़ का वाचन दिन में किया जाता है। याद रखिएगा, रामदला कृष्ण दला की फड़ का वाचन दिन में किया जाता है और इस फड़ के वाचन में वाद्य का प्रयोग नहीं किया जाता। वाद्य यंत्र का प्रयोग इस फड़ के वाचन में नहीं होता है रामदला कृष्ण दला की फड़ में। और रामदला कृष्ण दला की फड़ में आम जनजीवन का चित्रण होता है। भगवान श्री कृष्ण और श्री राम जी की जीवनी का चित्रण होता है रामदला कृष्ण दला की फड़ में, जो कि नाम से ही स्पष्ट है। फिर आती है भैंसासुर की फड़। इस फड़ का वाचन नहीं किया जाता है भैंसासुर की फड़ का, और ऐसा माना जाता है कि चोरी करने से पहले इस भैंसासुर की फड़ का पूजा की जाती है। चोरी करने से पहले भैंसासुर की फड़ को पूजा जाता है। फिर आती है पोटरी कला। पोटरी कला जयपुर की प्रसिद्ध है। पोटरी कला क्या होती है? चीनी मिट्टी के जो बर्तन होते हैं उन पर कलात्मक चित्रकारी की जाती है, उसे कहते हैं पोटरी कला। और पोटरी कला जो है ये भी मूलतः पर्शिया ईरान की है। पोटरी कला जो है ये मूलतः पर्शिया ईरान की है। और इसके अलावा और कौन सी थी पर्शिया ईरान की, आपको भी बताया था। मीनाकारी भी है पर्शिया ईरान की, पोटरी कला भी है पर्शिया ईरान की। और मीनाकारी के प्रमुख कलाकार कौन थे? कुदरत सिंह। पोटरी कला को Rajasthan में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? मान सिंह प्रथम को, जो कि मीनाकारी भी लाए थे मान सिंह प्रथम Rajasthan में, और पोटरी कला को Rajasthan में लाने का श्रेय भी मान सिंह प्रथम को दिया जाता है। इसके प्रकार में आते हैं पहले ब्लू पोटरी, ये जयपुर की प्रसिद्ध है ब्लू पोटरी। चीनी मिट्टी के बर्तनों पर नीले रंग की चित्रकारी ब्लू पोटरी कहलाती है। और ब्लू पोटरी का जो सर्वाधिक विकास है वो सवाई राम सिंह द्वारा किया गया। ब्लू पोटरी का सर्वाधिक विकास सवाई राम सिंह द्वारा किया गया, जबकि Rajasthan में लाने का श्रेय किसको है? पोटरी कला को मान सिंह प्रथम को। और ब्लू पोटरी का सर्वाधिक विकास सवाई राम सिंह द्वारा किया गया। ब्लू पोटरी के प्रमुख कलाकार कौन है? कृपाल सिंह शेखावत। याद रखना, ब्लू पोटरी के प्रमुख कलाकार हैं कृपाल सिंह शेखावत। और ब्लू पोटरी कला जो है ये भौगोलिक चिन्हीकरण प्राप्त कला है। फिर आती है ब्लैक पोटरी, ये कोटा की प्रसिद्ध है ब्लैक पोटरी। ब्लैक पोटरी के फूलदान प्रसिद्ध हैं कोटा के। याद रखना, blue pottery Jaipur, black pottery Kota. और ब्लैक पोटरी के फूलदान प्रसिद्ध हैं। या लास्ट में क्या आ रहा है तो याद रखना black Kota, black pottery Kota, और यहाँ के फूलदान प्रसिद्ध हैं ब्लैक पोटरी के। फिर आती है कागजी टेराकोटा, ये अलवर की प्रसिद्ध है कागजी टेराकोटा। पतले बर्तनों पर चित्रकारी कागजी टेराकोटा कहलाती है। फिर इसके बाद आते हैं बादले। बादले क्या होते हैं? जस्ते से निर्मित या फिर धातु से निर्मित पानी की जो ठंडी पानी की जो बोतलें होती हैं वो बादले कहलाती हैं। यह क्वेश्चन आता रहता है, बादले क्या हैं? जस्ते या फिर धातु से निर्मित पानी की ठंडी बोतलें बादले कहलाती हैं। ये कहाँ की हैं? ये जोधपुर की प्रसिद्ध हैं पानी की बोतलें, जस्ते या धातु से निर्मित। फिर आती हैं लकड़ी के झूले, कहाँ के प्रसिद्ध हैं? जोधपुर के। लकड़ी के झूले जोधपुर के प्रसिद्ध हैं। फिर आती हैं पात्रे तिपर्णी, ये क्या है? ये जैन साधुओं द्वारा प्रयुक्त पात्र हैं जिसे पात्रे तिपर्णी कहा जाता है और ये भी जोधपुर के प्रसिद्ध हैं। फिर आती हैं सूत या ऊनी दरियों का केंद्र सालावास गांव कहां पर स्थित है? जोधपुर में।
सूती या ऊनी दरियों का केंद्र सालावास कहां पर स्थित है? जोधपुर में। फिर आता है मिरर वर्क, कहाँ का प्रसिद्ध है? जैसलमेर का। और मिरर वर्क में क्या होता है? कपड़े पर कांच की बिंदियों की जड़ाई होती है जैसलमेर में, जिसे मिरर वर्क कहा जाता है। कपड़े पर कांच की बिंदियां लगाई जाती हैं जिसे मिरर वर्क कहा जाता है और ये जैसलमेर का प्रसिद्ध है। फिर आता है ऊन की बर्डी, ये भी जैसलमेर की प्रसिद्ध है। मोम निर्मित दाबू प्रिंट जैसलमेर की प्रसिद्ध है। दाबू प्रिंट कहाँ की है वैसे? अकोला की है, चित्तौड़, लेकिन मोम निर्मित दाबू प्रिंट जैसलमेर की प्रसिद्ध है। रामदेव जी के घोड़े जैसलमेर के प्रसिद्ध हैं, याद रखना, रामदेव जी के घोड़े जैसलमेर। फिर आती है तलवार, कहाँ की प्रसिद्ध है तलवार? सिरोही। रमकड़ा उद्योग, इसमें क्या होता है? सॉफ्ट स्टोन के खिलौने बनाए जाते हैं रमकड़ा उद्योग में, और इसका केंद्र कहाँ पर है? गलियाकोट डूंगरपुर में। गलियाकोट डूंगरपुर में रमकड़ा उद्योग स्थापित है। और गलियाकोट डूंगरपुर में एक और स्थान है, किस लिए प्रसिद्ध है गलियाकोट डूंगरपुर? दाऊदी बोहरा संप्रदाय की प्रधान पीठ है यहाँ पर गलियाकोट डूंगरपुर में। फिर आती है खराद कला, कहाँ की प्रसिद्ध है? उदयपुर की, जिसमें लकड़ी की मूर्तियां या खिलौने बनाए जाते हैं खराद कला के अंतर्गत, और ये उदयपुर की प्रसिद्ध है खराद कला। फिर आती है कठपुतलियां, कहाँ की प्रसिद्ध है? उदयपुर की। फिर आता है लाख का काम, कहाँ पर किया जाता है? अधिकतर जयपुर में किया जाता है, उसके बाद जोधपुर और उदयपुर में। लाख का काम के लिए प्रसिद्ध है जयपुर अधिकतर, और उसके बाद जोधपुर और उदयपुर। फिर आता है मोकड़ी, क्या है? मोकड़ी किसे कहा जाता है? लाख की चूड़ियों को मोकड़ी कहा जाता है। लाख की जो चूड़ियां होती हैं उसे मोकड़ी भी कहा जाता है। फिर आता है मोजड़ियां, जो अपन पैरों में पहनते हैं, ये कहाँ की प्रसिद्ध है? जोधपुर की प्रसिद्ध है मोजड़ियां। फिर आती है बंधेज, ये कहाँ की प्रसिद्ध है? जोधपुर और सीकर की प्रसिद्ध है बंधेज। और मलमल मथानिया आपको बताया था मथेरण बीकानेर की, और मलमल मथानिया जोधपुर की। फिर आता है आम पापड़ उद्योग, ये बांसवाड़ा का प्रसिद्ध है आम पापड़ उद्योग, जबकि पापड़ भुजिया या नमकीन भुजिया कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर की। पा, आम पापड़ उद्योग तो है बांसवाड़ा में, जबकि पापड़ भुजिया या नमकीन भुजिया कहाँ की प्रसिद्ध है? बीकानेर की। काले पत्थर की जो मूर्तियां हैं वो कहाँ की प्रसिद्ध हैं? तलवाड़ा बांसवाड़ा। जबकि लाल पत्थर की मूर्तियां कहाँ की हैं? थानागाजी अलवर की। और काले पत्थर की मूर्तियां हैं तलवाड़ा बांसवाड़ा की। फिर आते हैं तारकशी के जेवर, ये नाथ द्वारा राजसमंद के प्रसिद्ध हैं। तारकशी के जेवर में क्या होता है? गहनों या वस्तुओं या फिर धातु निर्मित वस्तुओं पर चांदी के तारों को कसा जाता है, वो कहलाते हैं तारकशी के जेवर। और ये तारकशी के जेवर कहाँ के प्रसिद्ध हैं? नाथ द्वारा राजसमंद के प्रसिद्ध हैं। फिर आती है पिछवाई, क्या है? ये भी नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है पिछवाई कला। इसमें भगवान श्री कृष्ण जी की प्रतिमा के पीछे दीवारों पर लगाए गए कपड़े पर चित्रकारी की जाती है, जो कि पिछवाई कला कहलाती है, और ये नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है। फिर अगले वीडियो में अपन पढ़ेंगे थापे, पाने, भराड़ी, बातिक कला, गोटा कहाँ का प्रसिद्ध है, वर्क, कुट्टी मुट्टी या पेपर मेसी, संगमरमर की मूर्तियां, कुंदनकारी, चमड़े की नागरी जूतियां, लाल पत्थर की मूर्तियां, माचिस का काम, दरिया, ऊनी नमदेव कालीन। फिर आएगी चंदन की लकड़ी पर कलात्मक कार्य, किवाड़ों पर कलात्मक नक्काशी, तीर कमान, व्हील कला, बटेवड़े, ओका नाका गुणा, सोहरिया क्या है, मामा जी के घोड़े कहाँ के प्रसिद्ध हैं, बंदेज कला कहाँ के प्रसिद्ध है, जयपुर जोधपुर सीकर की। फिर आएंगे चूंदड़ी घर क्या है, बंदेज के प्रकार, लहरे के प्रकार, पोमचा क्या है, पुत्र जन्म पर कौन से रंग का पोमचा पहनते हैं, पीले रंग का, और पुत्री जन्मोत्सव पर बैंगनी रंग का पोमचा, धनक, बावरा, मोटरा क्या है। फिर आएगी इसके बाद सांगानेरी प्रिंट, प्रिंट के प्रकार, मलीर प्रिंट कहाँ की है, अजरक प्रिंट कहाँ की है, दाबू प्रिंट कहाँ की है। फिर आएगी जाजम प्रिंट, फिर आएगी मसूरिया साड़ी, फड़ पेंटिंग, बीड़ी निर्माण कहाँ का प्रसिद्ध है, बीड़ी माचिस अगरबत्ती के कारखाने कहाँ पर हैं, तिलपट्टी, मयूर बीड़ी उद्योग टोंक का है, तुड़िया कला के गहने, हाथ के औजार, खादी का काम, बू नरावता अर्थात मिट्टी के खिलौने, बतकाड़े क्या है, ये क्वेश्चन आता रहता है, हाथ की छपाई में प्रयुक्त लकड़ी के ठप्पे बतकाड़े कहलाते हैं। फिर आएगा जट कतराई, फिर आएगा मानने क्या है, हाथी दांत का कार्य कहाँ पर किया जाता है, हाथी दांत की चूड़ियां कहाँ की प्रसिद्ध हैं, चोपड़े क्या है, बाजोट क्या है, ताम क्या है, चौकड़ी मारना क्या है, सांजी क्या है, हस्तकला का सोर्सिंग अब कहाँ किसे कहा जाता है, हरी मेथिया हैंड टूल्स कहाँ के प्रसिद्ध हैं, सरसों का इंजन साफ तेल कहाँ का है, सरसों की खल से बिजली बनाने का कारखाना कहाँ पर है, वुडन पेटेंट फर्नीचर या गुलाब के फूल और गुलकंद कहाँ के प्रसिद्ध हैं, नांदने कहाँ के प्रसिद्ध हैं, मौन क्या है, रहट्टा और बेरला क्या है जो कि सूत काटने का चरखा कहलाता है, हाथी दांत की पटरी पर चित्र बनाने का कार्य कहाँ पर किया जाता है, व्हाइट मेटल के बड़े आकार के पशु पक्षी और फर्नीचर कौन से हैं, कहाँ के प्रसिद्ध हैं, कल्चर्ड मोती मानव की हेल्प से तैयार मोती कहाँ पर है, बांसवाड़ा, और फिर आएगा हीड़। तो अगले वीडियो में अपन ये सब पढ़ेंगे, तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।